तो आप सभी को नमस्ते, प्रणाम। मैं आपका अपना ठाकुर प्रखर सिंह और रात के 10 बज चुके हैं और कहानी का जो सिलसिला है बदस्तूर जारी है। आज की कहानी शुरू करूं उससे पहले आपके 2 मिनट शायद अगर आपको जाया लगते हो तो आप लोग वीडियो थोड़ा सा फॉरवर्ड कर लीजिएगा, लेकिन कुछ कहना था तो सोचा आज कह दूं। आपको याद होगा मैंने एक दूसरा चैनल भी बनाया था, उस पर छोटी छोटी क्राइम की कहानियाँ सुनाता था, 2 मिनट की, 4 मिनट की, 5 मिनट की। लेकिन इन कहानियों को सुनाने के दौरान 2-4 चीज़ें मेरे साथ हुई। पहला, एक डिसीजन लेना होता था कि कौन सी कहानी किस चैनल पे सुनाऊं, क्योंकि कहानी को 2 मिनट में भी समराइज़ किया जा सकता है, 10 मिनट में भी, 20 मिनट में, और पूरी चर्चा करें तो घंटों लग जाएंगे। और लगातार दोनों चैनलों पे क्राइम की कहानी सुनाना थोड़ा सा अजीब भी लग रहा था कि और कुछ प्रोडक्टिव किया जाए। इसी दौरान मेरे साथ एक चीज़ और हुई। दिन भर मोबाइल फ़ोन और सोशल मीडिया और न्यूज़ तो देखना ही पड़ता है कि चल क्या रहा, वहीं से फिर खबरें मिलती हैं एक तरह से कि क्या हुआ है, फिर कैसे हुआ है, वो अपने इनपुट है पता करना। तो क्राइम के अलावा भी कई ऐसी चीज़ें जो सामने आती थी। एक बार मन होता था कि अब जानकारी है तो इसके बारे में आप लोगों को बताया जाए, क्योंकि अगर कुछ सुनने को मिले तो फिर थोड़ा सा गहराई में जाता था पता करने के लिए। तो जब पता करूं और कहीं बता ना पाऊँ तो एक अजीब उलझन, तो उसको इस वीडियो में डाल के बोलना पड़े। तो इन चीज़ों को एक तरह से मैंने सोचा कि खाली भी रहता हूँ, घंटे 2 घंटे का वक्त बचता है, तो क्यों ना एक नॉर्मल चीज़ की जाए। जो दूसरा चैनल है उस पर देश दुनिया की कुछ ऐसी खबरें डाली जाएं जो न्यूज़ तो हैं लेकिन क्राइम की नहीं, यानी कोई मर्डर मिस्ट्री नहीं है, कोई ऐसी चीज़ नहीं है। जैसे एक छोटा एग्जाम्पल कि अगर कांग्रेस नहीं जा रही है राम मंदिर में तो एंटी हिंदू हो गई, तो जो शंकराचार्य हैं वो भी नहीं जा रहे हैं चारों, तो क्या ये एंटी हिंदू नहीं है? क्योंकि बात तो दोनों बराबर है। तो इन तमाम चीज़ों में क्या राय है, क्या तर्क है, क्या वितर्क है, क्या फैक्ट है, वो तमाम चीज़ें अब दूसरे चैनल पे सोच रहा हूँ कि डालूँ। और एक दो वीडियो मैंने डाला भी है क्रिकेट के ऊपर, इन तमाम चीज़ों के ऊपर, जो भी बड़ी ट्रेंडिंग चीज़ें होंगी उस पर रिसर्च करके अपना पॉइंट ऑफ व्यू और आपका पॉइंट ऑफ व्यू जो होगा वो रखूँगा। तो आप लोगों से यही अनुरोध है कि आप लोग भी उसको प्यार दीजिएगा। लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है, साथ ही कम्युनिटी पोस्ट भी कर दिया है। तो एक बार मौका देखिए, अगर पसंद आएगा तो आप लोग को अगर अच्छा लगेगा मेरे काम करने का तरीका तो काम को आगे बढ़ाया जाएगा, नहीं तो ये कहानी का सिलसिला तो यूं ही चलता रहेगा जब तक उम्र और सेहत साथ देगी तब तक, जब तक आप लोग का आशीर्वाद मिला रहेगा तब तक। तो प्लीज़ आप लोग जाइएगा, उसको चेक कीजिएगा, कोई कमी हो तो बताइएगा। और देश दुनिया की कोई भी अब ऐसी खबर नहीं होगी जो छूटेगी। आप Prakhar True Crime के ही अंदाज में वहाँ भी सारी चीज़ें 2-4 मिनट में जो होंगी वो ज़रूर जानेंगे। अब आते हैं आज की कहानी की बात करते हैं। और जिन लोगों को ये समय की बर्बादी लगी उनसे एक बार फिर से हाथ जोड़ के माफ़ी, लेकिन मुझे लगा कि एक बार कहना ज़रूर चाहिए क्योंकि आप लोग परिवार हैं। अब आते हैं आज की कहानी की बात करते हैं। और आज की कहानी के आगे पीछे कुछ भी नहीं कहूँगा, सीधा सीधा कहानी का रुख करूँगा। तो इस कहानी की शुरुआत होती है मुंबई से।
मुंबई में एक जगह लगती है गोवंडी, और इसी गोवंडी में एक शख्स रहा करता था। उम्र लगभग 23 साल, नाम अमान अब्दुल शेख। अपने बहन के साथ ये रहा करता। ज़्यादा पढ़ा लिखा था नहीं, कोई नौकरी नहीं थी। अब मुंबई जैसी जगह में अपनी ज़िंदगी को चलाने के लिए कुछ करना था, तो चूँकि पढ़ा लिखा नहीं था और कहीं जॉब उसकी लग नहीं रही थी, उस हिसाब से बोलने की स्किल, कम्युनिकेशन स्किल, काम करने का तरीका ऐसा कुछ था नहीं, तो ये इधर उधर करके मेहनत मजदूरी करता। लेकिन अब मेहनत मजदूरी से भी ज़्यादा पैसे मिले नहीं, कभी काम मिले कभी ना मिले। तो इसने सोचा कि क्यों ना कुछ अस्थाई काम किया जाए, जैसे कोई ऐसी जगह जो मिल जाए जो चौबीसों घंटे सातों दिन जब चाहूँ तब चला लूँ, जब चाहूँ तब कर लूँ, कभी छुट्टी ना हो, किसी के ऊपर निर्भर ना रहना पड़े। तो ऐसे ही किसी नौकरी की तलाश में जब निकलता है तो इसकी मुलाकात उसी गोवंडी के रहने वाले नफीस से हो जाती है। अब नफीस से इसकी मुलाकात हुई। मुलाकात होने के बाद ठीक ठाक संबंध हो गया। इधर अमान ने बताया कि भैया मैं काफ़ी परेशान हूँ और मुझे नौकरी चाहिए, और ऐसी नौकरी चाहिए कि कभी उससे छुट्टी ना हो, क्योंकि जो नौकरी है वो छुट्टी मांग लेती है, लेकिन जो पेट है, जो खर्चा है, वो कभी छुट्टी नहीं मांगता। नफीस ने जब अमान की बात सुनी तो उसने कहा कि इसमें इतना परेशान क्यों हो, मेरे पास 6 ऑटो हैं और उन ऑटो को मैं किराए पे देता हूँ। ऑटो तुम चलाओ, मुझे 300 रुपये एक दिन का दे देना, बाकी जो भी पैसे मिले वो तुम रख लेना। अब अमान जब ये बात सुनता है, सुनने के बाद बड़ा खुश होता है कि मैं चाहूँ तो चौबीसों घंटे ऑटो चला लूँ, ओवर टाइम कर लूँ, जो भी प्रॉफिट होगा वो मेरा होगा, बस 300 रुपये मुझे नफीस को देना है। अमान को ये बात समझ में आ जाती है। आने के बाद अमान अपनी बहन को बताता है, कहता है कि दीदी ऐसे ऐसे मामला बन गया है। बहन भी खुश हुई। उसके बाद से ही अमान नफीस के ऑटो को चलाने लगता है। वक्त गुजरता रहता है, ठीक ठाक कमाई होती है, सारी चीज़ें ठीक चलती हैं। साल 2023 से साल 2024 आ जाता है। साल 2024 आता है, पूरी दुनिया नए साल के उस जश्न में डूबी हुई है। जो अमान था वो भी नए साल के जश्न में डूबा हुआ अपने घर से निकलता है। निकलने के बाद काम पे जाता है। जाने के बाद इधर जो बहन है घर पे खाना बनाती है, बनाने के बाद शाम का इंतज़ार करती है। लेकिन इधर शाम हो गई और जो अमान था वो लौट के नहीं आता। अब इधर अमान लौट के नहीं आता। बहन ने फ़ोन किया, फ़ोन स्विच ऑफ जाता है। अब जब फ़ोन स्विच ऑफ जाता है, बहन को लगा कि हो सकता है कहीं ओवर टाइम हो, क्योंकि नए साल का माहौल है। इसी दौरान अब लगातार बहन फ़ोन कर रही, थोड़ा सा वक्त भी गुजरा। देखते देखते शाम के लगभग 7-8 बज गए।
इधर शाम के जब 7-8 बज गए और अमान अब तक नहीं आया तो बहन को चिंता हुई। चिंता होने के बाद बहन ने फिर नफीस को फ़ोन किया और कहा कि भाईजान जो अमान है आज ऑटो लेके आया था क्या वापस? चूँकि काम ख़त्म करने के बाद ऑटो नफीस के घर खड़ा करना होता। नफीस ने कहा नहीं, आज ये ऑटो लेके निकला तो है लेकिन वापस नहीं आया। इधर नफीस भी परेशान हुआ कि कहाँ गया। नफीस ने भी फ़ोन किया। फ़ोन करने के बाद अब लगातार दोनों लोग परेशान हैं। इधर देखते देखते रात हो गई और रात होते होते तो इधर अमान की बहन की भी धड़कनें बढ़ी हुई, इधर नफीस भी परेशान, दोनों लोग खोज रहे हैं। सुबह हो गई और सुबह होने के बाद भी जो नफीस था और चाहे अमान की बहन थी, दोनों को कहीं कोई जानकारी नहीं। इधर अमान की बहन और नफीस लगातार खोजते रहे। वक्त गुजरता रहा, दोपहर हो गया, ना ही कहीं फ़ोन लगा, ना ही कहीं कोई जानकारी मिली। तो फिर दोनों ने फैसला किया कि क्यों ना अब चल के पुलिस स्टेशन में कंप्लेन दर्ज करवा दें। उसके बाद दोनों लोग जाते हैं और जो शिवाजी नगर था वहाँ के पुलिस थाने में अमान की मिसिंग कंप्लेन दर्ज करवा देते हैं। अब इधर अमान की मिसिंग कंप्लेन दर्ज हुई, पुलिस वालों ने फ़ोटो वगैरह ली, उसके बाद कहा कि ठीक है जाइए, हम जांच पड़ताल कर देंगे। ये कहानी यहीं रह गई और एक दूसरी कहानी शुरू होती है मुंबई के कुरला से। दरअसल मुंबई के कुरला में एक नदी है, मीठी नदी, और इसी नदी में 5 जनवरी को सुबह सुबह एक डेड बॉडी मिलती है। अब डेड बॉडी मिलने के बाद फ़ौरन जो crime branch की, कुरला crime branch की यूनिट नंबर 5 वहाँ पे जाती है। जाने के बाद बॉडी को बाहर निकालती है तो निकालने के बाद जो बॉडी दिखती है एक 20-25 साल के लड़के की थी। बॉडी को अपने कब्जे में लेती है, लेने के बाद बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेजती है। जहाँ पे ये लाश मिली थी उस जगह को बाकायदा चेक करती है कि शायद कोई डॉक्यूमेंट, कोई कागज़, कोई आधार कार्ड, कोई प्रूफ, कोई भी चीज़ मिल जाए, कोई मोबाइल फ़ोन ही मिल जाए तो कम से कम मरने वाले की शिनाख्त हो। मरने वाले की शिनाख्त होगी, फिर इधर पोस्टमार्टम रिपोर्ट आएगी, तब पता चलेगा कि कत्ल है या फिर सुसाइड है या फिर क्या है, उसी हिसाब से फिर आगे की कार्रवाई होगी। लेकिन अब चाहे कत्ल हो चाहे सुसाइड हो, मरने वाले की शिनाख्त तो ज़रूरी है, क्योंकि बॉडी उसके हवाले करनी होगी परिवार वालों के। बहरहाल जो crime branch थी उसने पूरे उस जगह को बाकायदा चेक किया, लेकिन ना ही कोई कागज़ मिला, ना ही कोई मोबाइल फ़ोन मिला, ना ही कोई क्लू मिला, ना ही कहीं से कोई ऐसी चीज़ मिली जिससे ये पता चल सके कि आखिर ये लाश किसकी है। crime branch वाले परेशान रहते हैं, जांच पड़ताल करते रहते हैं, लेकिन जब कहीं से कोई सबूत, कहीं से कोई चीज़ नहीं मिली तो उन्हें भी लगा कि ये कौन सा मामला है। बहरहाल तब तक पोस्टमार्टम रिपोर्ट आ गई और जब पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई तो पोस्टमार्टम रिपोर्ट ने crime branch के रातों की नींद उड़ा दी। दरअसल अब तक जो ये मान के चल रहे थे कि हो सकता है किसी ने सुसाइड किया हो या फिर ये लाश कहीं से बह के आई हो, जब पोस्टमार्टम रिपोर्ट आई तो पोस्टमार्टम रिपोर्ट में क्लियर था कि इस शख्स का कत्ल किया गया और कत्ल गला दबा के किया गया। उसके बाद इस लाश को नदी में फेंका गया और ये लाश भी महज कुछ घंटे पुरानी है। अब कुछ घंटे में कोई लाश कहीं से बह के नहीं आ सकती, यानी या तो कोई आके इस नदी में इसी जगह पे लाश को फेंक के गया है या फिर आसपास का ये मामला है। अब ये चीज़ जब crime branch को पता चली तब वो परेशान कि ये मामला भी आसपास का, इधर लाश के पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं कि लाश की शिनाख्त हो जाए, तो फिर क्या करें। तो फिर पुलिस वालों ने आसपास के थानों में इत्तला करना शुरू किया, खासकर जो crime branch थी उसने, कि ये लाश किसकी है और क्या कोई मिसिंग कंप्लेन दर्ज है। crime branch ने अलग अलग थानों में इत्तला किया और ऐसे ही ये खबर पहुंच जाती है शिवाजी नगर पुलिस स्टेशन में। वहाँ पे जब खबर पहुंचती है और एक लाश की तस्वीर आती है तो जब शिवाजी नगर पुलिस वालों ने देखा तो उन्हें ऐसा लगा कि शायद ये तो वही कंप्लेन है जो अमान की बहन ने दर्ज करवाई थी, क्योंकि उम्र भी लगभग सेम, कदकाठी भी लगभग सेम और जो कपड़े वगैरह भी थे बताए गए वो भी लगभग सेम। तब पुलिस वालों को लगा कि अब इस बात की शिनाख्त तो अमन की बहन ही करा सकती है। उन्होंने अमन की बहन को बुला लिया। बुलाने के बाद उसको ले गए कुरला, वहाँ पे लाश दिखाई और जैसे ही लाश दिखाई तो लाश देखने के बाद फ़ौरन अमान की बहन ने शिनाख्त की और कहा कि ये तो मेरा भाई अमान ही है। इसके बाद अमान की बहन लाश को पकड़ के रोने लगी। पोस्टमार्टम वगैरह हो ही गया था। पुलिस ने उस लाश को अमान की बहन के सुपुर्द कर दिया। अमान की बहन उस लाश को लेके घर पे आती है। आने के बाद अंतिम संस्कार की तैयारी में जुटती है। इधर पुलिस वालों ने कत्ल के एंगल से जांच पड़ताल शुरू किया। सबसे पहले जब बॉडी का अंतिम संस्कार हो गया, सुपुर्द खाक हो गई लाश, तो अमान की बहन से पूछताछ हुई कि क्या आपको किसी पे डाउट है कि कोई आपके भाई को मार सकता है। अब ये चीज़ जब अमान की बहन ने सुनी तो उसने बड़ी हैरानी भरी बात कही। उसने कहा कि मेरा भाई नॉर्मल ऑटो चलाता है और एक ऑटो ड्राइवर की किसी से क्या दुश्मनी होगी। पुलिस वालों ने पूछा कि क्या कोई प्रेम प्रसंग? अमान की बहन ने कहा कि दिन भर ऑटो चलाता है और इतना बड़ा हमारा घर भी नहीं है, अगल बगल ही तो सब सोते हैं, अगर कोई प्रेम प्रसंग होता, किसी से बात बात करता तो वो भी पता चलता। उसके बाद फिर पुलिस वालों ने पूछा कि कहीं कोई दुश्मनी, कोई रंजिश, आपको किसी पे कोई डाउट? तो फिर मेहमान की बहन ने कहा कि देखिए ज़्यादातर टाइम वो ऑटो चलाता है और जब घर पे आता है खाना खाता है, आराम से सो जाता है, कहीं उसकी बात से कुछ लगा तो नहीं कि ऐसा कुछ है। बहरहाल अब एक काम कीजिए, अगर कुछ जानना ही है तो आप नफीस भाई से भी पूछ लीजिए, क्योंकि वो उन्हीं का ऑटो चलाता है। अब पुलिस वालों ने जब ये चीज़ सुनी तो पुलिस वालों ने फिर नफीस से पूछताछ की। नफीस से पूछा कि क्या उस दिन ये आया था, यानी जिस टाइम से, जिस तारीख से ये गायब है। नफीस ने कहा हाँ आया था।
उसके बाद फिर पुलिस वालों ने पूछा कि आया था, कोई बातचीत हुई थी? नफीस ने कहा कि नहीं, कोई बातचीत नहीं हुई थी। ये आया, आने के बाद ऑटो लिया, ऑटो लेने के बाद चला गया। अब ये चीज़ जब पुलिस वालों ने कहा तो इसी दौरान पुलिस की नज़र अगल बगल पड़ती है। पुलिस वालों ने पूछा कि अच्छा, आपके कितने ऑटो चलते हैं? नफीस ने कहा कि मेरे टोटल 8 ऑटो चलते हैं। और इत्तेफाक देखिए कि जिस टाइम पुलिस पूछताछ करने गई थी उस टाइम पुलिस देखती है कि घर में 8 ऑटो खड़े हैं। अब पुलिस वालों ने फिर से पूछा कि जब तुम्हारे 8 ऑटो चलते हैं और एक ऑटो नफीस लेके गया था तो आठों कैसे खड़े हैं? यानी जब जो मरने वाला शख्स है वो लाश ऑटो लेके गया था अमान, तो फिर कैसे आठों ऑटो यहाँ पे खड़े हैं? इस पे नफीस ने कहा कि साहब, मेरे पास मेरे ऑटो की 2 चाबियाँ हैं, एक जो अमान के पास रहती है, दूसरी मेरे पास। जब ये गया था तो मैंने इसको खोजने की कोशिश की, साथ ही मेरा एक अच्छा खासा नेटवर्क है तो मैंने अपने दोस्तों को भी इत्तला किया कि मेरा एक ऑटो लेके मेरा एक ड्राइवर फ़रार है। चूँकि ईमानदारी से कहूँ तो मुझे लगा था कि मेरा ऑटो लेके कहीं भाग गया। तो जब मैंने पता किया तो पता चला कि मेरा जो ऑटो है कुरला के पास खड़ा हुआ है। तो मैं गया और जाने के बाद चाबी ली और मेरे पास जो चाबी थी उसी चाबी से अपना ऑटो आज ही स्टार्ट करके लेके आया हूँ। आप चाहें तो बाकी लोगों से भी पूछ सकते हैं। और इस बारे में मैंने अमान की बहन को भी इत्तला किया था। अब पुलिस वालों ने फिर से अमान की बहन का रुख किया, उससे पूछा कि क्या नफीस जो कुछ बता रहा हो सच है? अमान की बहन ने कहा हाँ, नफीस ने मुझे इत्तला किया था कि ऑटो वहाँ खड़ा है और मैं लेने जा रहा हूँ। अब ये शब्द जब पुलिस वालों ने सुने तो पूरी कहानी फिर से उलझ के रह गई। एक बार जो उम्मीद जगी थी कि शायद नफीस कुछ जानता हो, लेकिन यहाँ तो सारी चीज़ें सही बता रहा। पुलिस वाले जांच पड़ताल करते रहे, छानबीन करते रहे, तमाम सबूत इकट्ठा करते रहे, लेकिन ना ही कोई सबूत मिला, ना ही कोई और चीज़ मिली। जांच पड़ताल होती रही, वक्त गुजरता रहा। देखते ही देखते इस पूरी घटना को हफ्तों गुजर गए। ना कोई सबूत, ना कोई सुराग, ना किसी के ऊपर कोई डाउट। नफीस से पूछा तो उसने भी कहा कोई डाउट नहीं। अमान की बहन से पूछा उसने भी कहा कोई डाउट नहीं। तमाम चीज़ें चलती रही, वक्त गुजरता रहा। लेकिन इसी दौरान पुलिस वालों ने जब पूरी जांच पड़ताल की और कहीं से कोई सबूत नहीं मिला तो पुलिस वाले ऐसे नफीस के घर से जांच पड़ताल करते करते जा रहे थे उस क्राइम सीन पे कि यहाँ से गया होगा तो रास्ते में क्या कुछ हुआ होगा। इत्तेफाक देखिए कि रास्ता एकमात्र रास्ता था, यानी जहाँ यह डेड बॉडी मिली और जहाँ ऑटो खड़ा बताया गया था वो थोड़ी दूर पे थे और नफीस के घर से। अब उस रास्ते को बाकायदा चेक करते हुए पुलिस वाले जा रहे थे, crime branch वाले की कोई चीज़ मिल जाए। इसी दौरान उनकी नज़र एक सीसीटीवी कैमरे पे पड़ती है। अब कैमरा जैसे ही पुलिस वालों ने देखा, आंखों में एक उम्मीद की किरण जगी कि शायद इस कैमरे से ही कुछ खुलासा हो। उसके बाद लगभग हफ्ते भर गुजर गए। पुलिस वाले ने जब उस कैमरे के फ़ोटोज़ को चेक किया और उस ऑटो को मैच कराया तो एक फ़ोटो में वो ऑटो जाता हुआ दिखाई दिया।
उसके बाद जब उस जगह को जूम करके देखा गया, उस पिक्चर को, तो जो कुछ उसमें कैद था वो वास्तव में ही रोंगटे खड़े कर देने वाला था। दरअसल उस ऑटो को कोई और नहीं, नफीस ही चला रहा था। अंदर अमान की लाश पड़ी हुई थी और साथ ही दो और लोग थे। फ़ौरन पुलिस वाले अब नफीस के पास आते हैं। आने के बाद नफीस को गिरफ्तार करते हैं। उन दोनों लोगों के बारे में पूछताछ करते हैं। नफीस शुरुआत में इधर उधर घुमाता है, अंत में इन दोनों लोगों का नाम भी लेता है। फिर पूरी कहानी जब पूछी गई तब पूरी कहानी निकल के सामने आई। दरअसल नफीस 36 साल का आदमी था। उसकी शादीशुदा ज़िंदगी थी, बेहद खूबसूरत उसकी बीवी थी। अब इधर जब अमान ऑटो चलाने लगा तो ऑटो चलाने के दौरान अक्सर वो ऑटो खड़े करने घर पे आता, कभी ऑटो लेने आता, कभी पेमेंट लेने आता, बातचीत यूं भी करने चला आता, नए साल पे मिलने आता, कोई ईद बकरा ईद हो तो उस पर भी आ जाता। तो इस दौरान अमान जो था नफीस और नफीस के घर वालों के काफ़ी करीब हो गया। नफीस भी अमान को काफ़ी मानता था, इधर अमान भी घर वालों को काफ़ी तवज्जो देता था। ये तमाम चीज़ें चलती रही, लेकिन इसी दौरान नफीस को एक डाउट हो जाता है। दरअसल नफीस को लगता है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि अमान और मेरी बीवी के बीच, यानी अमान और नफीस की पत्नी के बीच कुछ चल रहा है। अब ये चीज़ अमान के दिमाग में जब आई, यानी नफीस के दिमाग में, तो फिर नफीस लगातार उधेड़बुन में जीता रहा। अब कहीं उसे कोई सबूत भी नहीं मिल रहा, लेकिन लगातार उसके मन में डाउट भी है। अमान से पूछे तो उसको बेइज्जती लगे, तो उसने एक दिन अपनी बीवी से इस बारे में पूछा कि अमान बहुत आता है, तुमसे हंस हंस के बातें करता है, तो कहीं ऐसा तो नहीं कि तुम दोनों के बीच कुछ चल रहा। नफीस की बीबी ने जब ये चीज़ सुनी फ़ौरन गुस्सा हो जाती है। गुस्सा होने के बाद कहती है कि अगर तुम्हारी सोच इतनी घटिया है तो मैं तुम्हारे साथ रह ही नहीं सकती। यहीं से मियाँ बीवी के बीच तकरार शुरू हुई। लगातार नफीस पूछता रहा, लगातार बीवी झगड़ा करती रही और अंत में बीबी ने नफीस को छोड़ा और छोड़ने के बाद घर छोड़ के अपने मायके चली गई। अब बीबी मायके चली गई, बीबी पे कोई जोर चला नहीं। तब पुलिस, माफ़ कीजिएगा, नफीस को लगा कि कहीं अमान ही तो नहीं ऐसा है जो कुछ कर रहा हो। इधर अपमान हुआ था नफीस का कि बीबी छोड़ के चली गई। तो इस बारे में उसने दो दोस्त, एक मुकेश और एक ताकिब, इन दोनों से डिस्कस किया। अब दोनों से जब डिस्कस किया, दोनों ने कहा कि ठीक है भाई, जो करना है हम तुम्हारे साथ हैं। तो फिर प्लान बना कि अमान को मार ही देते हैं, क्योंकि अमान की वजह से बीवी छोड़ के गई है, तो फिर कैसे। तो फिर इन तीनों ने एक स्क्रिप्ट रची। स्क्रिप्ट रचने के बाद सबसे पहले अमान को फ़ोन किया और कहा कि आओ आज हिसाब कर लेते हैं, बहुत दिन हो गया तुम्हें पैसे वैसे नहीं दिए। अमान खुशी मन से आता है। आने के बाद उसको भेजा जाता है कहीं कि जाओ घूम टहल लो। उसके बाद अमान आराम से रात में घूमता है। घूमने के बाद सुबह सुबह उसको बुलाया जाता है, लगभग 4 या 5 बजे।
4-5 बजे अमान आता है। आने के बाद ये तीनों लोग मिलके उसका कत्ल करते हैं। कत्ल करने के बाद उस लाश को अपने ऑटो में डालते हैं। नफीस ऑटो चलाता है। ऑटो चलाने के बाद लेके ये लोग निकल जाते हैं कुरला की तरफ। कुरला पहुंचने के बाद उस लाश को उसे एक मीठी नदी में फेंकते हैं। फेंकने के बाद अब ऑटो का क्या करें, क्योंकि अमान नफीस के बीच संबंध एक ही था, वो था ऑटो। तो फिर नफीस के दिमाग में आया कि क्यों ना ऑटो छोड़ दें। अब उसने ऑटो एक थोड़ी दूर पे छोड़ दिया, जहाँ लाश फेंकी थी वहाँ से लगभग 200-300 मीटर दूर। छोड़ने के बाद वापस आता है। वापस आने के बाद अमान की बहन से मिलता है। जो चाबी थी उसने अपने पास रख ली, लेकिन एक ऑटो मालिक के लिए ऑटो उसकी जमा पूंजी थी। अब उसके मन में डर भी लग रहा कि ऑटो मैंने छोड़ दिया, कहीं कोई ऐसा तो नहीं है कि ऑटो मेरा लेके चला जाए, चुरा ले, क्या करूं। तब एक तरह से फिर से जब पैसे की लालच में या फिर अपने सामान की लालच में पड़ता है और कहीं से उसे खबर, ये इंतज़ार में भी था कि कहीं से खबर आ जाए कि तुम्हारा ऑटो यहाँ खड़ा है। जब कहीं से कोई खबर आई नहीं, शिवाजी नगर की जो पुलिस थाने वाले लोग थे उन्होंने तेज़ी दिखाई नहीं, तब इसे लगा कि यार ऑटो तो नहीं छोड़ा जा सकता। तो उसने एक चाबी कहीं छुपा दी जो उसे दिखाना था कि अमान के पास है। दूसरी चाबी लेके ये जाता है। जाने के बाद अब वहाँ पे उस ऑटो को उठा लेता है और वापस लेके आ जाता है, इस उम्मीद में कि कभी crime branch या फिर पुलिस वाले पूछेंगे तो बता दूंगा कि मेरा नेटवर्क है, मुझे खबर लगी कि ऑटो यहाँ खड़ा है तो मैं जाके ले आया। अब ये तमाम चीज़ें इसने की। इधर जो crime branch है उसने मुकेश और ताकिब को भी गिरफ्तार किया, लेकिन अभी एक चीज़ बाकी थी, पूरे क्राइम सीन को इस्टेब्लिश करना कि हाँ कत्ल हुआ और इसी ने किया। क्योंकि गला दबा के कत्ल में कोई खून उनके निशान मिलते नहीं, तो फिर कैसे इस्टेब्लिश हो। तो पुलिस वालों ने और crime branch ने जो नफीस है उसकी तलाशी ली, और जब तलाशी ली तो जो दूसरी चाबी थी वो भी नफीस के पास मिल गई। अब एक ऑटो जो क्राइम सीन के पास खड़ा हो 100-200 मीटर दूरी पे, और वो ऑटो कोई और नहीं ड्राइवर ही चला रहा था, जो कहा गया नफीस के स्टेटमेंट में। तो अगर दोनों चाबी उसके पास हैं तो सिंपल बात है कि ऑटो को लेकर नफीस ही गया, और यहाँ से और जो सीसीटीवी फोटो था वहाँ से ये पूरा क्राइम सीन इस्टेब्लिश हुआ। अब फिलहाल चार्जशीट एक आध हफ्ते में फाइल हो जाएगी, अभी कल ही मर्डर मिस्ट्री सुलझी, उसके बाद देखते हैं क्या होता है। लेकिन बड़ी अजीब सी ये कहानी थी। और साथ ही इस कहानी को ख़त्म करूँ उससे पहले आपको याद दिला दूँ कि आप लोग ज़रूर प्रखर ठाकुर चैनल का नाम भी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में, कम्युनिटी पोस्ट भी मैंने कर दिया, तो आप लोग जाइएगा, ज़रूर देखिएगा। समझ में आएगा तो प्यार दीजिएगा, नहीं समझ में आएगा तो सलाह दीजिएगा, जो भी कमी होगी सुधारा जाएगा। लेकिन जीवन में कुछ ना कुछ हमेशा प्रोडक्टिव करते रहना चाहिए। समय बच रहा तो इंतज़ार और बर्बाद करने से अच्छा कुछ ना कुछ यूजफुल हो। तो फिलहाल ये थी पूरी कहानी। अब आपसे कल फिर मुलाकात हुई किसी दूसरी कहानी के साथ। तब तक अच्छे रहिएगा, खुश रहिएगा, अपना ख्याल रखिए, अपने देश का ख्याल रखिए। जय हिंद, वंदे मातरम।